भारत माता की मैं सबसे पहले तो इस सभाग्राह में उपस्तित NDA घटक दलों के सभी नेतागान नव निर्वाचीत सभी साउसद्गान और हमारे राजसभागे भी साउसद्गान आप सबका रदय से बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं इतने बड़े समू को आज मुझे यहां स्वागत करने का आउसर मिला है जो साथ ही विजयी होकर के आए हैं वे सभी अभिनंदन के अधिकारी हैं लेकिन जिन लाखो कारकरताओं ने दिन रात परिश्रम किया है न उन्हों ने दिन देखा न रात देखी और इतनी भैंकर गर्मी में हर दल के कारकरता ने जो पुर्शार्थ किया है परिश्रम किया है मैं आज सम्विधान सदन के इस सेंटरल होल से सर जुका करके उनको प्रणाम करता हूँ साथियों मेरा बहुत सवभाग्य है के इंडिये के नेता के रूप में आप सब साथियों ने सर्वसम्मत्य से चून करके मुझे एक नया दाहित्व दिया है और इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ ब्यक्ति के जीवन में एक मैं जवाबदारी का एहसास करता हूँ जब दोहजार उनीस में इस सदर में मैं बोल रहा था आप समने मुझे नेता के रुप में चूना था और तम मैंने एक बात पर बल दिया था विश्वास आज जब आप मुझे फिर से एक बार ये दाईत्व देते हैं इसका मतलब है कि हम दोनों के बीश हम अपस में विश्वास का सेत्व इतनों मजबूत है ये अतूट रिस्ता विश्वास की मजबूत धरातल पर है और ये सबसे बड़ी पूजी होता है और इसलिए ये पल मेरे लिए भाव करने वाले भी है और आप सब के प्रति चीतना धन्यवाद करूँ उतना कम है साथियों बहुत कम लोग इन बातों की चर्चा करते हैं साथ उनको शूट नहीं करता होगा लेकिन हिंदुस्तान के इतने महान लोकतंत्र की ताकत देखिए कि NDA आदेश में 22 राज्यों में लोगों ने उनको सरकार बना करके सेवा करने का मोका दिए हमारा यह एलाइंस सचे अर्थ में भारत की असली जो स्पिरिट है जो भारत का आत्मा है भारत की जड़ों में जो रचा बसा है उसका एक अर्थ में प्रतिवीम भाय है और मैं इसलिए कह रहा हूँ कि हमारे देश में दस ऐसे राज्ये जहां हमारे आदिवासी बंधों की संख्या प्रभावी रूप से है निरनायक रूप से है जहां इस आबादी आदिवासी की जादा है ऐसे दस राज्यों में से साथ राज्यों में एंडिये सेवा कर रहा है